ओम शांति। आज आपके साथ अपने जीवन का एक अनुभव शेयर कर रहे हैं। बाबा के मिलने के बाद जीवन में कितना बड़ा परिवर्तन आया। बाबा के मिलने से पहले जब भी कोई परिस्थिति आती या किसी मनुष्य के द्वारा तेज आवाज़ में या आक्रोश में कुछ कहा जाता तो बहुत बड़ी बात लगती थी और संभालना अपने आप को मुश्किल हो जाता था। आवाज़ बिल्कुल घुट जाती थी और अगर कोई पूछे कि क्या बात है, कंधे पे हाथ रख के पूछे कि बात क्या हो गई है, तो आवाज़ नहीं निकलती थी। आँखों में आँसू होते थे, बिल्कुल आवाज़ निकले वो मुश्किल होता था, सिर्फ रोते ही चले जाते थे। मतलब सिर्फ रोना आता जाता था और ये कहना मुश्किल हो जाता था कि प्रॉब्लम कहाँ है, क्यों रो रहे हैं और क्या बात बुरी लग गई है। और मतलब बहुत मुश्किल होता था अपने भावों को अभिव्यक्त करना। सिर्फ आवाज़ की समस्या नहीं थी, कई दिन भी लग जाते थे उस समस्या से बाहर निकलने में। वो बात बुद्धि से जाती नहीं थी। तो परिस्थिति ऐसी थी कि वाकई में अपने आप से शिकायत भी होती थी कि ये ऐसा तो नहीं होना चाहिए, तो नॉर्मल नहीं है, सब तो ऐसे बिहेव नहीं करते, इतने इतने दिन परेशान नहीं होते, एक बात को पकड़ते नहीं हैं। फिर जब बाबा के बने और बाबा मिला और बाबा का इतना प्यार मिला, शक्ति मिली, स्नेह मिला, तब हिम्मत आई। और अब देखते हैं कि अगर कोई बात आती है तो भले थोड़े वर्ष लगे तपस्या की, बाबा को याद किया, भोग बना के बाबा की याद में खाया, अमृत वेले में बाबा की याद में बैठे, तो कुछ वर्ष तो लग गए, परंतु परिवर्तन देखा कि अब बहुत अच्छा, मतलब अच्छा अनुभव होता है कि बात को आराम से, कोई बात होती भी है तो शब्दों में आराम से अपनी बात को व्यक्त करते हैं, अपनी फीलिंग को भी एक्सप्रेस करते हैं, सामने वाले की भी सुनते हैं और संभली हुई स्थिति रहती है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल मतलब वो वाली बात बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। अब एक बहुत अच्छा अपना आ, कहते हैं ना विल पावर डेवलप हो गई है। विल पावर है और बात को समझने की क्षमता है, अपनी बात को प्रॉपरली कह पाने की क्षमता है। और ये खुशी है कि बाबा मिला तो इतना बड़ा एक ये परिवर्तन हो गया जीवन में कि जीवन ही बदल गया, क्योंकि विल पावर तो जीवन की सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट है। तो बाबा के मिलने के बाद ये जो जीवन में परिवर्तन हुआ है, अब आप अपने आप से शिकायत नहीं रहती। अब साक्षी दृष्टा होकर अपने आप को संभालते हुए, बाबा के ज्ञान को आगे रखते हुए, बाबा के जितनी रतन है, वरदान है, उनको आगे रखते हुए, अपने आप को स्वमान में स्थित रखते हुए उस परिस्थिति से आराम से निकल आते हैं और पता भी नहीं चलता। मतलब अब हर बात बड़ी संभली हुई, हर बात छोटी और इतने इतने दिन नहीं लगते उस बात को हैंडल करने में, कुछ मिनटों में बात को पूरा करके भारी नहीं रहते अब। अब भारी नहीं हुए रहते, अब बात को हल्का करके पूरा करके एक तरफ करके प्रेजेंट में जी रहे हैं। तो वो एक चीज़ बहुत अच्छी हुई। तो यही मेरा अनुभव था। ओम शांति।